Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो फ्रेंड्स, EduTeria का Bihar Daroga Vol:-2 आपका प्रैक्टिस सेट चल रहा था। आज हम टेस्ट नंबर इसका थ्री देखने वाले हैं। वन टू आपका कंप्लीट हो चुका था, आज हम थ्री करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट नंबर को। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आपका प्रश्न प्रश्न पत्र तीन यानी कि सेट नंबर थ्री। तो चलिए इसे हम देखने वाले हैं। सबसे पहला प्रश्न आपका है कि जाति आधारित गणना दो हज़ार बाईस के अनुसार हिंदू धर्म की आबादी कितना प्रतिशत है? तो इक्यासी दशमलव नौ नौ प्रतिशत। जाति आधारित गणना रिपोर्ट दो हज़ार बाईस के अनुसार बिहार में जो हिंदू धर्म की आबादी है वो आपका हिंदू धर्म में वो आपका देखेंगे तो सर्वाधिक है। हिंदू समुदाय का प्रतिशत इक्यासी पॉइंट नौ नौ परसेंट है, जबकि मुस्लिम समुदाय का प्रतिशत सत्रह पॉइंट सेवन प्रतिशत है मुस्लिम का। अगला है, भारत में अपनी शाखा खोलने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय कौन है? तो वो हो जाएगा डिक्कन विश्वविद्यालय। डिक्कन विश्वविद्यालय जो है ये भारत में अपनी शाखा स्थापित करने वाला पहला विदेशी विश्वविद्यालय डिक्कन विश्वविद्यालय है। यह जो है दोस्तों आपका ऑस्ट्रेलिया में, कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया का विश्वविद्यालय है जो कि गुजरात के कहाँ पे? गुजरात के गांधीनगर गुजरात के गांधीनगर में अपनी शाखा को स्थापित करेगा। नाटो के इकतीसवें सदस्य देश के रूप में किसे शामिल किया गया है? तो नाटो का इकतीसवां सदस्य बना है फिनलैंड। कौन बना है? फिनलैंड। चार अप्रैल, याद रखिएगा, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नाटो का स्थापना होता है। इसका हेडक्वार्टर जो है दोस्तों, नाटो का हेडक्वार्टर वो कहाँ है? तो वो ब्रुसेल्स में है। कहाँ पे? ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर है। और ये जो है अप्रैल दो हज़ार तेईस में फिनलैंड को नाटो का इकतीसवां सदस्य देश के रूप में शामिल किया गया है। सिपरी रिपोर्ट दो हज़ार तेईस के अनुसार विश्व के तीन सबसे बड़े शस्त्र आयातक देशों का क्रम है। शस्त्र आयातक देश भारत, सऊदी अरब और Qatar. Option number D. SIPRI report दो हज़ार तेईस के अनुसार विश्व के सबसे बड़े शस्त्र आयातक देश भारत है, फिर सऊदी अरब है, फिर कतर है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, फिर चीन है। इस रिपोर्ट के अनुसार जो अमेरिका है, अमेरिका वो दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश है। हथियार निर्यातक जो दुनिया के कुल हथियार निर्यात का चालीस फीसदी जो है वो अकेले निर्यात करता है अमेरिका। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक दो हज़ार तेईस में भारत का स्थान क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक दो हज़ार तेईस में भारत का स्थान बयालीसवां है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक दो हज़ार तेईस में भारत बयालीसवें स्थान पे है। और ये सं, ये सूचकांक में पहले स्थान पे कौन है? पहले स्थान पे अमेरिका है आपका। इसमें पहला स्थान अमेरिका का है। इसमें टोटल पचपन देश शामिल हैं। कितना? पचपन देश शामिल हैं इस सूचकांक में।
नेपाल के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो रामचंद्र पंडौल। रामचंद्र पंडौल जो हैं ये आपके नेपाल के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। तेरह मार्च दो हज़ार तेईस को नेपाल के नए राष्ट्रपति रामचंद्र पंडौल बने हैं और इन्होंने विद्या देवी भंडारी का स्थान लिया है। प्रधानमंत्री द्वारा टेक्सटाइल उद्योग को बढ़ावा देने हेतु कितने पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क को स्थापित करने की घोषणा की गई? आंसर होगा सात। प्रधानमंत्री द्वारा टेक्सटाइल उद्योग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से सात पीएम मित्र टे, मेगा टेक्सटाइल पार्क की स्थापना करने की घोषणा की गई। और ये सात पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क जो है वो कहाँ कहाँ पे? तमिलनाडु में, तेलंगाना में, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। तो ये सात देश आप सात राज्य याद रखिएगा। कौन कौन सात राज्य है? तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है आठ नंबर, बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना हेतु कितना बजट अनुमानित किया गया है? तो ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस हज़ार करोड़। बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के लिए उन्नीस हज़ार करोड़ रुपया जो है वो बजट अनुमानित किया गया है। वही आपका राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन हेतु, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन हेतु कितना किया गया है? तीन लाख तीन लाख छः हज़ार सात सौ पचासी, ध्यान रखिएगा। अगला देखते हैं, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस मनाया गया। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस कब मनाया गया? ग्यारह फरवरी को। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में महिलाओं और लड़कियों की महत्वपूर्ण भूमिका की प्रशंसा करने के लिए ग्यारह फरवरी को जो है अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस मनाया जाता है। और ये जो है आपका इसका थीम था दो हज़ार तेईस में अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस का I D E S, यानी कि innovate, demonstrate, elevate, advance, sustain, ये इसका थीम था। और वैसे आप इसको याद कर सकते हैं I D E A S। I से आपका इनोवेट हो जाएगा, डी से आपका डिमोस्ट्रेट हो जाएगा, ई से एलिवेट हो जाएगा, ए से एडवांस और एस से आपका हो जाएगा सस्टेन। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। हाल ही में किए गए घोषणा के अनुसार आर बी आई ने ई रूपी की सीमा को दस हजार दस हजार से बढ़ाकर कितना किया? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, कितना कर दिया है? एक लाख। हाल ही में घोषणा के अनुसार आर बी आई ने ई रुपये की सीमा को दस हजार से बढ़ाकर जो है वो एक लाख कर दिया है। अगला प्रश्न है, मालाबार नौसेना अभ्यास दो हज़ार तेईस का आयोजन कहाँ किया गया?
तो याद रखिएगा जो मालाबार नौसेना अभ्यास दो हज़ार तेईस है इसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में किया गया। दो हज़ार बाईस में इसका जो आयोजन हुआ था दो हज़ार बाईस में वो जापान में हुआ था और अभी इसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में हुआ है। नेक्स्ट, बच्चों के लिए डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन बना? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई स्कूल स्वास्थ्य कार्ड कार्यक्रम के अंतर्गत बच्चों के लिए डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड को लॉन्च किया गया है। नेशनल आइस हॉकी चैंपियंस दो हज़ार तेईस का खिताब किसने जीता? आंसर हो जाएगा option number C I T B P. National ice hockey championship का आयोजन दो हज़ार तेईस लद्दाख में किया गया और इस चैंपियन का फाइनल मुकाबला लद्दाख एवं I T B P के मध्य खेला गया, जिसमें I T B P की टीम ने लद्दाख को वन वन जीरो से वन जीरो स्कोर से हराकर लगातार तीसरी बार यह खिताब जीती है। चौदह नंबर प्रश्न है कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्ति सतीश कौशिक का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो सतीश कौशिक का संबंध हो जाएगा ये वो अभिनेता भी थे और निर्देशक भी थे, ऑप्शन डी हो जाएगा। मार्च दो हज़ार तेईस में सतीश सतीश कौशिक का निधन हो गया। अभिनेता और निर्देशक दोनों थे। इन्होंने सौ से भी ज़्यादा फिल्मों का काम किया है, सौ से ज़्यादा फिल्मों में इन्होंने काम किया है। निम्नलिखित में कौन राज्यपाल के संबंध में सही सुमेलित नहीं है? असम, असम का है गुलाब चंद कटारिया, मणिपुर के हो जाएंगे अनुसुईया उइके, नागालैंड के ला गणेशन, मेघालय के मेघालय के हो जाएंगे फागू चौहान, जो कि यहाँ पे रमेश बैस दिया हुआ है तो ये सुमेलित नहीं है। रमेश बैस जो है वो महाराष्ट्र के हैं, रमेश बैस महाराष्ट्र के हो जाएंगे। और फागू चौहान जो कि पहले बिहार के राज्यपाल थे, अभी वर्तमान में मेघालय के हैं। आंसर डी हो जाएगा। भारत को किस वर्ष एस सी ओ में पर्यवेक्षक का दर्जा दिया गया था? तो दो हज़ार पाँच में। S C O S C O यानी शंघाई सहयोग संगठन में कुल आठ सदस्यों को कुल आठ सदस्यों का एक संगठन है। इसकी स्थापना दो हज़ार एक में दो हज़ार एक में किया गया और दो हज़ार पाँच में जो है भारत को इसका पर्यवेक्षक का दर्जा दिया गया। मोढेरा को भारत का पहला चौबीस इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया। यह गुजरात के किस जिले में है? तो मोढेरा गुजरात के मेहसाणा जिले में है। इसे जो है चौबीस इंटू सेवन यानी कि चौबीस घंटे सौर ऊर्जा से संचालित गांव का दर्जा दिया गया है मेहसाणा मोढेरा को। स्टेचू ऑफ बिलीफ की प्रतिमा संबंधित है तो ये भगवान शिव से भगवान शिव से स्टेचू ऑफ जो बिलीफ है ये प्रतिमा भगवान शिव की है। एक्चुअली उनतीस अक्टूबर उनतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को याद रखिएगा, कहाँ पे? राजस्थान में। राजस्थान में विश्व का विश्व का फर्स्ट विश्व का विश्व के सबसे ऊंची भगवान शिव की प्रतिमा को स्थापित किया गया और ये मूर्ति विश्वास की मूर्ति है। स्टेचू ऑफ बिलीफ के नाम से इसे जाना जाता है, जो कि प्रतिमा तीन सौ उनहत्तर फीट ऊंची है, तीन सौ पचहत्तर तीन सौ उनहत्तर फीट ऊंची।
अगला है, उच्चतम न्यायालय ने किसकी अध्यक्षता में क्षेत्रीय भाषा में न्यायालयों के निर्णयों को अनुवाद करने हेतु समिति का गठन किया? आंसर हो जाएगा बी, अभय ओका समिति। अभय ओका समिति उच्चतम न्यायालय के निर्णय को क्षेत्रीय भाषा में अनुवाद करने हेतु न्यायमूर्ति अभय ओका की अध्यक्षता में समिति गठित किया गया। भारत की सबसे बड़ी एस्केप टनल की लंबाई कितनी है? भारत की सबसे बड़ी एस्केप टनल की लंबाई कितनी है? तो दो सौ बहत्तर किलोमीटर। भारत सरकार ने उधमपुर में, कहाँ पे? उधमपुर से बारामूला तक दो सौ बहत्तर किलोमीटर लंबी रेल लाइन की योजना तैयार की, जिसका उद्देश्य जम्मू कश्मीर को एक वैकल्पिक परिवहन प्रणाली उपलब्ध कराना है। अगला, ब्लैक राइनो को संरक्षण देने के उद्देश्य से वन्यजीव संरक्षण बॉन्ड यानी वाइल्ड लाइफ बॉन्ड को किस संस्था द्वारा जारी किया गया? आंसर हो जाएगा वर्ल्ड बैंक। वन्यजीव संरक्षण बॉन्ड को विश्व बैंक द्वारा जारी किया गया और विश्व बैंक द्वारा अफ्रीका के काले गैंडों के संरक्षण हेतु जारी किया गया है। किरण रिजिजू ने इस्तीफे के बाद देश के नए कानून मंत्री कौन बने? तो अर्जुन राम मेघवाल बने हैं। अर्जुन राम मेघवाल जो है वो देश के नए कानून मंत्री बने हैं, अर्जुन राम मेघवाल। इससे पूर्व किरण रिजिजू कानून मंत्री थे। इन्होंने अब पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय का प्रमुख बनाया गया है किरण रिजिजू को, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय का। किस संस्था द्वारा हाल ही में जीवन आज़ाद पॉलिसी की शुरुआत की गई? जीवन आज़ाद पॉलिसी की तो एल I C. याद रखिएगा कि एल I C द्वारा जनवरी दो हज़ार तेईस में जीवन आज़ाद पॉलिसी की शुरुआत की गई और ये योजना सुरक्षा और बचत के दोहरे लाभ प्रदान करने के लिए बनाई गई है। जो पॉलिसी धारक हैं उनकी दुर्भाग्यपूर्ण अगर मृत्यु हो जाती है तो यह योजना नामांकित व्यक्ति को मृत्यु लाभ प्रदान करेगी और दूसरी ओर यदि पॉलिसी धारक पॉलिसी अवधि के अंत तक जीवित रहता है तो उसे परिपक्वता लाभ प्राप्त होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस। वर्ष दो हज़ार तेईस में कितनी महिलाओं को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंसर है बी उन्नीस। वर्ष दो हज़ार तेईस में कुल एक सौ छह लोगों को पद्म पुरस्कार दिया गया, जिसमें पद्म विभूषण पद्म विभूषण दिया गया छः, पद्म भूषण दिया गया आपका नौ और पद्मश्री दिया गया आपका टोटल इक्यानवे और नागरिकों में पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया टोटल एक सौ छह, जिसमें उन्नीस महिलाएं शामिल थी, उन्नीस महिलाएं। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस दो हज़ार तेईस का विषय था तो वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। विश्व विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष अट्ठाईस फरवरी को मनाते हैं। कब मनाते हैं? अट्ठाईस फरवरी को। दो हज़ार तेईस में इसका थीम है वैश्विक कल्याण के लिए वैश्विक विज्ञान। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक गण द्वारा किया जाता है जिसके सदस्य होते हैं।
संसद के दोनों सदनों के केवल निर्वाचित सदस्य, नहीं, ये नहीं होगा। आंसर हो जाएगा कि संसद के दोनों सदन के सभी सदस्य, आंसर बी हो जाएगा। संसद में दोनों सदनों के सभी सदस्य। भारतीय संविधान का आर्टिकल छियासठ का एक छियासठ के एक के तहत उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्य यानी कि जो निर्वाचित और मनोनीत होते हैं उनसे मिलकर बनने वाले निर्वाचक गण के सदस्य द्वारा होता है। संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेखित है कि अध्यक्ष के पास निर्णायक मत होगा जिसका प्रयोग मतों की संख्या बराबर होने पर किया जाएगा? तो आंसर हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ एक के एक में, एक सौ के एक में। जो अनुच्छेद एक सौ एक है इसके तहत लोकसभा अध्यक्ष अपने कास्टिंग वोट, क्या बोलते हैं उसको, कास्टिंग वोट बोलते हैं, का कास्टिंग वोट करने का अधिकार है और यह प्रयोग तब करते हैं जब वोट बराबर हो, उसको टाई बोलते हैं। जब बराबर होता है मत तो उसको टाई बोलते हैं। खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम पहली बार कब लागू किया गया? आंसर हो जाएगा ए उन्नीस सौ चौवन में। खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को सर्वप्रथम अधिनियमित किया गया। यह एक जून कब एक जून उन्नीस सौ पचपन को लागू हुआ, एक जून उन्नीस सौ पचपन को लागू हुआ था। आगे देखेंगे कि भारत में केंद्र राज्य संबंध निर्भर करते हैं। तो भारत में केंद्र और राज्य संवैधानिक प्रावधानों पर, परंपरा तथा व्यवहारों पर, न्यायिक व्याख्याओं पर, बातचीत के लिए यंत्र विन्यास पर। भारत में केंद्र राज्य संबंध निर्भर करता है ये सभी पर। आंसर आपका डी हो जाएगा। भारत में केंद्र राज्य का संबंध संवैधानिक प्रावधान, परंपराओं, व्यवहार, न्यायिक व्याख्या, बातचीत सभी पर असर पड़ता है, है ना, चारों निर्भर करता है। निम्नलिखित में किसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है? ऑप्शन है चुनाव की अधिसूचना जारी करना, इसी से नहीं होगा। आंसर ए, निर्वाचन आयोग की सिफारिश पर जो चुनाव आयोग होता है वो चुनाव की अधिसूचना लोकसभा, राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति तथा विधान परिषद एवं विधानसभा के से संबंधित राज्य का राज्यपाल जारी करता है। आंसर आपका ए हो जाएगा। किसने कहा था भारतीय संविधान को संघात्मक के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। भारतीय संविधान को संघात्मक के तंग ढांचे में नहीं ढाला गया, यह कथन बी आर अंबेडकर का यानी भीमराव अंबेडकर का है। मेयर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? मेयर मेयर का कार्यकाल दोस्तों पाँच वर्ष का होता है। हालांकि भारत के भारत के कुछ राज्य में इनका कार्यकाल अलग अलग भी होता है, इसलिए आप लोग कंफ्यूज नहीं कीजिएगा। जैसे दिल्ली, बेंगलुरु, यहाँ पे जो मेयर होते हैं दिल्ली बेंगलुरु में वो एक वर्ष के लिए ही होते हैं।
सूची वन को सूची दो से सुमेलित करना है और कुटी वन कुटों को मिलाना है। सूची वन सूची टू, एक तरफ समिति है एक तरफ वर्ष है, यहाँ पे आपको मैच करना है। थुंगन समिति, यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले हम थुंगन समिति उन्नीस सौ अट्ठासी का है, थुंगन समिति उन्नीस सौ अट्ठासी का। अशोक मेहता समिति उन्नीस सौ सतहत्तर का, बी आर मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन का और एल एम सिंघवी समिति उन्नीस सौ छियासी का। तो थुंगन समिति उन्नीस सौ अट्ठासी, एल एम सिंघवी समिति उन्नीस सौ छियासी, अशोक मेहता समिति उन्नीस सौ सतहत्तर और we are Mehta समिति उन्नीस सौ सत्तावन। आंसर है चार तीन एक दो। आंसर हो जाएगा चार तीन एक दो, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम मताधिकार की आयु को घटाने या कम करने से संबंधित है? आंसर हो जाएगा इकसठवां संविधान संशोधन। इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी जो है ये इसके द्वारा संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस संशोधन कर मताधिकार की आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई। बोहरा समिति का संबंध है तो बोहरा समिति राजनेताओं तथा अपराधियों की साठगांठ। बोहरा समिति जो है दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में राजनेता और अपराधियों के बीच साठगांठ के जांच के लिए किया गया था बोहरा समिति का गठन। अगला है छत्तीस नंबर, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी? आंसर हो जाएगा बी बारह जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना बारह जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को की गई थी, जिसे नबार्ड बोलते हैं, नबार्ड। इसका हेडक्वार्टर दोस्तों मुंबई में है, नबार्ड का मुंबई में। नबार्ड बैंकों जो है, नबार्ड जो है नबार्ड बैंक वो किसान के कल्याण और कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए सहकारी बैंक और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के माध्यम से किसानों को उचित मूल्य पर ऋण देने के लिए जो है कार्य करती है। बीस सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? आंसर हो जाएगा पाँचवीं। पांचवी पंचवर्षीय योजना ये के समय जो है वो बीस सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई थी और उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर पांचवी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल था, उन्नीस सौ पचहत्तर से अठहत्तर। मत्स्य एवं खनन किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो प्राथमिक कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन, खनन ये सभी प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। वही इस्पात, वस्त्र उद्योग, विद्युत उपकरण निर्माण, खाद्य सामग्री निर्माण आदि द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। डॉक्टर, पुलिस सभी आपका तृतीय क्षेत्र, सेवा क्षेत्र हो गया। The general theory of employment interest and money यानी the general theory of employment interest and money पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो Keynes. The general theory of employment interest and money पुस्तक के लेखक कीन्स हैं। ये पुस्तक उन्नीस सौ छत्तीस में प्रकाशित की गई थी।
भारत के विदेशी व्यापार से संबंधित आंकड़े किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो आर बी आई। जो भी आर बी आई के द्वारा प्रतिवर्ष भारत के विदेशी व्यापार से संबंधित आंकड़े जारी किए जाते हैं। किस ग्रह का विशिष्ट गुण उसके चुंबकीय क्षेत्र का होना है? तो बुध का। बुध सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है, सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह और हल्का भी है, सबसे हल्का भी है। साथ में इस ग्रह का कोई उपग्रह भी नहीं है, इसका उपग्रह नहीं है। यह सूर्य की परिक्रमा कम समय यानी कि अट्ठासी दिन में कर लेता है और यह सौरमंडल का सर्वाधिक कक्षीय गति वाला ग्रह है बुध। बयालीस नंबर प्रश्न है कि, कि निम्नलिखित में कौन वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है? तो वलित पर्वत का उदाहरण पारसनाथ नहीं है। हिमालय हो गया, आल्प्स, यूराल, रॉकीज, एंडीज, ये सभी बलित पर्वत हैं, बल्कि पारसनाथ हो गया, नीलगिरी, सतपुरा, ये सभी अपशिष्ट पर्वत के उदाहरण हैं। किस देश को वनों का देश का उपनाम से जाना जाता है? तो कांगो को। वनों के देश के उपनाम से कांगो को संबोधित किया जाता है। किसको? कांगो को। निम्नलिखित में से कौन सी ठंडी जलधारा का उदाहरण है? तो हम्बोल्ट। हम्बोल्ट ठंडी जलधारा है जो कि प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है। किसका? प्रशांत महासागर का। जबकि सुसीमा, सुसीमा हो गया, क्यूरेशिया, क्यूरेशिया ये सभी प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा है। और इरीमिंजर जो है ये अटलांटिक महासागर की गर्म जलधारा है, इरीमिंजर। कोयम्बटूर एवं कोचीन को कौन सा दर्रा जोड़ता है? पालघाट दर्रा। जो कोयम्बटूर एवं कोचीन को पालघाट दर्रा जोड़ता है, इसकी लंबाई दो सौ तीन किलोमीटर है। वहीं थालघाट आपका नासिक टू मुंबई हो जाएगा, नासिक से मुंबई। भोरघाट की बात करें तो मुंबई एवं पुणे, भोरघाट मुंबई एवं पुणे। जबाई तथा सुकरी किसकी सहायक नदी है? तो जबाई और सुकरी लूनी की सहायक नदी है। जबाई सुकरी। लूनी नदी भारत की एकमात्र अंतर्वाही नदी है, अंतर्वाही। गिरना सिंचाई परियोजना किस राज्य में स्थित है? गिरना महाराष्ट्र में है। गिरना सिंचाई परियोजना महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित है। और ये पंपा सिंचाई परियोजना केरल में स्थित है, पंपा। अगला प्रश्न है अड़तालीस नंबर, निम्नलिखित में कौन जलप्रपात राजस्थान में स्थित नहीं है? तो जलप्रपात राजस्थान में दूधसागर नहीं है। दूधसागर जलप्रपात गोवा में मांडवी नदी पर स्थित है, जबकि पुनासा हो गया, चूलिया, बिहार जलप्रपात, ये तीनों राजस्थान में है। माउंट कोयबो स्थित है, तो माउंट कोयबो दक्षिणी अंडमान में स्थित है, दक्षिणी अंडमान में। इसकी ऊंचाई चार सौ साठ किलोमीटर चार सौ साठ मीटर है। यह सैंडल पीक उत्तरी अंडमान में है। सैंडल पीक कहाँ पे? उत्तरी अंडमान में। और माउंट हैरियट पूछे, ये दक्षिणी अंडमान में।
नेपाल के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा बनाते हैं? आंसर हो जाएगा पाँच। भारतीय पांच राज्य जो है वो नेपाल से सीमा साझा करते हैं। पांच राज्य यूपी, बिहार, यूपी, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उसके बाद हो जाएगा उत्तराखंड। ये पांच राज्य याद रखिएगा। सूची वन को सूची दो से मिलाना है। लेखक और उसके ग्रंथ। सबसे पहले हम कौटिल्य की बात करते हैं। कौटिल्य की पुस्तक है अर्थशास्त्र। सोमदेव की रचना है कथा सरिता सागर। जयदेव की रचना है गीत गोविंद। भद्रबाहु कल्पसूत्र। तो कौटिल्य अर्थशास्त्र, सोमदेव कथा सरिता सागर, जयदेव गोविंद जय गीत गोविंद, भद्रबाहु कल्पसूत्र। आंसर है इसका सी। आगे है दिल्ली सल्तनत के एकमात्र सुल्तान जिसने अपनी आत्मकथा लिखी वह सुल्तान कौन था? तो जो अपनी आत्मकथा खुद लिखा था वो इसमें से जो हो जाएगा वो फिरोज शाह तुगलक था। दिल्ली सल्तनत का एकमात्र सुल्तान फिरोज शाह तुगलक था जिसने फतुहात ए फिरोज शाही फतुहात ए फिरोज शाही नाम से अपनी आत्मकथा लिखा और इस पुस्तक में इन्होंने इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार किया और इस उल्लेख में जो है कई सारा प्रयत्न किया। जैसे फिरोज तुगलक ने ब्राह्मणों पर जजिया कर लागू करने वाला पहला मुसलमान शासक था। फिरोज तुगलक ने एक नया कर सिंचाई कर भी लगाया जो कि उपज का एक बटा दस भाग था। मोहम्मद गजनी को परास्त करने हेतु राजपूत शासक के संघ का नेतृत्व किसने किया था? तो वो किया था जयपाल। जयपाल जो था आपका मोहम्मद गजनी को परास्त करने हेतु राजपूत शासकों के संघ का नेतृत्व पश्चिमोत्तर भारत के शाही राजा जयपाल ने किया था। इसमें जयपाल की पराजय हुई थी। किसमें? जयपाल की। और जयपाल इस पराजय को सहन नहीं कर सका और लास्ट में वो आत्महत्या कर लिया था। निम्नलिखित विदेशी यात्रियों में से कौन सा मुगल साम्राज्य में नहीं आया था? तो नहीं आया था आपका डोमिंग पायस। डोमिंग पायस नहीं आया था। डोमिंग पायस की बात करें तो सबसे पहले ये देख लीजिए जो कृष्णदेव राय है उसके शासनकाल में विजयनगर आया था डोमिंग पायस। बार्नियर रो बार्नियर हो गया, ट्रेवेनियर, सर टॉमस रो जहांगीर के समय में आया था। शाहजहां और औरंगजेब के समय भारत आने वाला विदेशी यात्री था। सॉरी, जहांगीर निकल गया। शाहजहां और औरंगजेब के समय, जहांगीर नहीं, जबकि डोमिंग पायस कृष्णदेव राय के समय। उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे कि बौद्ध धर्म के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। बौद्ध धर्म के संबंध में द्वितीय बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म दो भागों में हीनयान और महायान में विभाजित हो गया। यह कथन आपका सत्य नहीं है। बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का आदर्श बोधिसत्व को प्राप्त करना। बौद्ध धर्म के हीनयान संप्रदाय का आदर्श अरहंत पद को प्राप्त करना। नामग्याल बौद्ध मठ धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में स्थित है। तो सही इसमें से दो तीन चार है, एक गलत है। चतुर्थ बौद्ध संगति के बाद बौद्ध धर्म दो भागों में हीनयान और महायान में विभाजित हुआ था, न कि दूसरा में।
अगला है, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल इसमें से कोई नहीं थे। रॉबर्ट क्लाइव को बंगाल का पहला गवर्नर नियुक्त किया गया था, रॉबर्ट क्लाइव को। लेकिन सत्रह सौ चौहत्तर में, कब? सत्रह सौ चौहत्तर में बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वारन हेस्टिंग को नियुक्त किया गया था, बंगाल का प्रथम। वही अठारह सौ तैंतीस में, कब? अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम के तहत लॉर्ड विलियम बेंटिंक को लॉर्ड विलियम बेंटिंक को भारत का प्रथम गवर्नर बनाया गया। स्वतंत्र भारत के प्रथम एवं अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी हुए। आंसर इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। अठारह सौ छप्पन से लेके बासठ तक इसका कार्यकाल था और लॉर्ड कैनिंग भारत में अपनी कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल और ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का पहला वायसराय था। निम्न में कौन सही सुमेलित नहीं है? पवना विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर, एका आंदोलन उन्नीस सौ इक्कीस से बाईस, और ये पवना विद्रोह बंगाल के क्षेत्र में, एका आंदोलन यू पी में, उसके बाद ताना भगत आंदोलन उन्नीस सौ तेरह से चौदह बिहार और झारखंड, बिहार और झारखंड, और अहोम विद्रोह उन्नीस अठारह सौ अट्ठाईस में, अठारह सौ अट्ठाईस हो जाएगा, ना कि उन्नीस सौ, तो ये सही नहीं है। असम में हुआ था अहोम विद्रोह। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो ज्योतिबा फुले। अठारह सौ तिहत्तर में अठारह सौ तिहत्तर में ज्योतिबा फुले सत्यशोधक समाज की स्थापना किए थे। सत्यशोधक समाज मुख्य रूप से दलित और निम्न जाति के लोगों के कल्याण के लिए चलाया गया था। ज्योतिबा फुले अपनी ब्राह्मण विरोधी गतिविधियों का संगठित रूप में प्रचार करने के लिए इन उन्होंने एक आलोचनात्मक ग्रंथ गुलामगिरी की रचना की। गुलामगिरी। निम्नलिखित में कौन सा एक फतेहपुर सिकरी में स्थित नहीं है? तो पंचमहल, मोती मस्जिद, मोती मस्जिद आपका फतेहपुर फतेहपुर सिकरी में नहीं है। पंचमहल, सलीम चिश्ती का मकबरा, मरियम पैलेस, ये सभी आपका फतेहपुर सिकरी में है, बल्कि मोती मस्जिद दिल्ली एवं आगरा के किले पर अवस्थित है। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को काकोरी षड्यंत्र मामले में ब्रिटिश सरकार द्वारा फांसी की सजा दी गई? तो राम प्रसाद बिस्मिल और रोशन लाल को, ऑप्शन नंबर बी। याद होगा कि नौ अगस्त, कब? नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को उन्नीस सौ पच्चीस को कुछ क्रांतिकारी द्वारा सहारनपुर से लखनऊ जा रही ट्रेन से रेल विभाग की खजाना काकोरी नामक स्थान पर लूट लिया गया था और इस घटना को काकोरी कांड कहा गया। लेकिन राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहिड़ी, रोशन लाल और आसफुल्ला खां को फांसी की सजा एवं सचिंद्रनाथ सन्याल को आजीवन कारावास मिली थी।
तो आंसर आपने देख लिया। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग नहीं लिया था? तो गांधी जी जहाँ पर भाग गोलमेज सम्मेलन में नहीं लिए थे वो प्रथम गोलमेज सम्मेलन और तृतीय गोलमेज सम्मेलन, मात्र द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी भाग लिए थे। उन्नीस सौ तीस में पहला, उन्नीस सौ इकतीस में दूसरा और उन्नीस सौ बत्तीस में तीसरा हुआ था। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है। जवालोपनिषद में चारों आश्रम का उल्लेख है, यह कथन सही है। जवालोपनिषद में चार आश्रम का उल्लेख है। विष्णु पुराण आंध्र सातवाहन वंश से संबंधित है, नहीं, मौर्य वंश से संबंधित है विष्णु पुराण। भारत में सर्वप्रथम हुन आक्रमण की जानकारी नासिक अभिलेख से प्राप्त होती है, गलत। भारत मत्स्य पुराण आंध्र सातवाहन से संबंधित है मत्स्य पुराण, और वायु पुराण गुप्त वंश से संबंधित है। भारत में हुन आक्रमण की जानकारी भीतरी स्तंभ लेख से मिलती है, न कि नासिक से। और पिलनी के पिल, दिया है टॉलमी ने नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक लिखी है, तो नहीं, पिलनी लिखा है। निम्न में किस हड़प्पा स्थल से जूते हुए खेत के निशान के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? कालीबंगन। सिंधु सभ्यता की खोज उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम सहनी ने किया था और ये रावी नदी के तट पर स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान जूते हुए खेत के प्रमाण कालीबंगन से प्राप्त हुए हैं और कालीबंगन घांगर नदी के किनारे राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका इधर है पैंसठ। चोल काल में व्यापारियों की सभा को किस नाम से जाना जाता था? तो चोल काल में व्यापारियों की सभा को जो है पेरुंद्रम के नाम से, सॉरी नगरम के नाम से, किसे नगरम के नाम से जाना जाता था। और चोल प्रशासन में भाग लेने वाले उच्च पदाधिकारी को पेरुंद्रम और निम्न श्रेणी के पदाधिकारी को सेरुंद्रम कहा जाता था। पल्ली चंद्रम जो था, पल्ली चंद्रम ये जैन संस्थान को दान दी गई भूमि को कहा जाता था। वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ हुआ था? क्वेटो में। क्वेटो सम्मेलन का आयोजन जापान के क्वेटो शहर में दिसंबर उन्नीस सौ संतानवे में भूमंडलीय तापमान के संबंध में हुआ था। उद्देश्य था इसका वातावरण हानिकारक गैसों की सांद्रता की सीमा को नियंत्रित कर जलवायु परिवर्तन के खतरों को टालना। भारत में प्रथम रामसर साइट निम्नलिखित में से कौन सी थी? तो चिल्का झील। भारत की पहली रामसर झील चिल्का जो कि उड़ीसा में है, पहली रामसर स्थल है। भारत का सबसे बड़ा आर्द्रभूमि स्थल सुंदरवन आर्द्रभूमि है पश्चिम बंगाल में। सबसे छोटा रेणुका आर्द्रभूमि है हिमाचल प्रदेश में। अगला है जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है, तो जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन है। पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन, जैव विविधता का सबसे महत्वपूर्ण पहलू पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन है। यह कार्य विभिन्न स्तरों पर किया जाता है। जैव विविधता अनुवांशिक जाति, समुदाय, परितंत्र के स्तर पर विभिन्न प्रकार के कार्य करके पारिस्थितिक तंत्र का निर्वहन करती है।
पारिस्थितिकी तंत्र में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में स्थानांतरित से ऊर्जा की मात्रा क्या होती है? तो घटती है। पारिस्थितिक तंत्र में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वो अजैविक प्रणाली से जैविक प्रणाली की दिशा में होता है। वहीं थर्मोडायनामिक्स के दूसरे नियम के अनुसार जब ऊर्जा एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में परिवर्तित होता है तो ऊर्जा की जो ह्रास होती है वो घट जाता है, ऊर्जा का कमी होता है। अगला है कि वह क्षेत्र जो दो पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य सीमा अथवा संक्रमण के क्षेत्र में कार्य करता है वो हो जाएगा आपका इकोटोन। क्या कहते हैं? इकोटोन। संक्रमण इकोटोन क्या होता है कि दो या दो से अधिक विविध परितंत्रों के बीच एक विशिष्ट क्षेत्र होता है जिसे हम इकोटोन कहते हैं, है ना। मान लीजिए कि ये वन है, ये क्या है आपका, ये वन है, ठीक है, और ये चारगाह है, ये क्या है, चारगाह है। अब इस दोनों के बीच का जो है ना इसको हम इकोटोन कहेंगे। दोनों के बीच को क्या कहेंगे? इकोटोन। दिए गए विकल्प में से कौन अदिश राशि के उदाहरण है? अदिश राशि, चाल हो जाएगा अदिश राशि। अदिश राशि से तात्पर्य है वैसी भौतिक राशि जिसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं। अदिश राशि का उदाहरण है चाल, कार्य, समय, आयतन, ये सभी आपका अदिश राशि है। न्यूटन किस नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है? आंसर है बी, द्वितीय गति के नियम। न्यूटन के द्वितीय गति के नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है, जबकि पहले नियम से बल की परिभाषा। ताप बढ़ने पर द्रवों की सयानता पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो ताप बढ़ने पर द्रवों की सयानता जो है वो घटता है। क्या होता है? घटता है। जबकि गैसों बढ़ जबकि गैस की बढ़ती है। और एक आदर्श तरल की सयानता हमेशा शून्य होती है, आदर्श तरल की। जरा दृष्टि दोष को दूर करने हेतु किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? Bifocal lens. जरा दृष्टि दोष व्यक्ति को दूर एवं नजदीक दोनों वस्तुओं देखने में कठिनाई होती है और यह दोष सामान्यतः वृद्धावस्था में होती है। जरा दृष्टि दोष, इस दोष के उपाय हेतु बाईफोकल लेंस का प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से किसकी वेधन क्षमता एवं आयनन क्षमता सबसे अधिक होती है? तो गामा किरण और अल्फा किरण, ऑप्शन नंबर सी। सबसे अधिक वेधन क्षमता गामा किरण की और सबसे अधिक आयनन क्षमता अल्फा किरण की होती है। अगला प्रश्न है छिहत्तर नंबर, निम्नलिखित में कौन सही सुमेलित नहीं है? विद्युत चुंबकीय तरंग और खोजकर्ता। गामा किरण का खोज किया था पॉल विलियार्ड ने, दृश्य किरण का खोज किया था न्यूटन ने, अवरक्त किरण का खोज किया था अवरक्त किरण का हर्शल ने, दीर्घ किरण का खोज मार्कोनी ने किया था, बल्कि रॉन्टजन ने नहीं किया था। किसने दीर्घ किरण का खोज किया था? मार्कोनी ने। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ध्वनि की चाल समानता जल जल में होती है, तो ध्वनि की चाल समानता जल में जो होती है चौदह सौ तिरासी मीटर पर सेकेंड होती है, चौदह सौ तिरासी। अगर पूछे कि हाइड्रोजन में तो बारह सौ उनहत्तर होता है हाइड्रोजन में, पारा में होता है चौदह सौ पचास, कांच में छप्पन सौ छप्पन सौ चालीस कांच में, और लोहा में इक्यावन सौ तीस मीटर पर सेकेंड होता है।
रक्त के थक्का का पता लगाने के लिए किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? तो एन ए ट्वेंटी फोर। रक्त के थक्के का पता लगाने के लिए सोडियम चौबीस का प्रयोग करते हैं, जबकि चट्टान की आयु के लिए यूरेनियम दो सौ पैंतीस का प्रयोग करते हैं। अगला है कि एक अच्छे ईंधन में कौन सा गुण शामिल नहीं होता है? तो एक अच्छे ईंधन में जो है उसका ऊष्मीय मान निम्न होना चाहिए, उसका ऊष्मीय मान निम्न होना चाहिए। अच्छे ईंधन के गुण जो है ये इसमें से नहीं है। वो आसानी जो सस्ता और आसानी से उपलब्ध हो जाए होना चाहिए, उसका ऊष्मीय मान उच्च होना चाहिए, जलने के बाद अपशिष्ट पदार्थ ना बचे और जिसका प्रज्वलन ताप निम्न हो, ये सभी अच्छे ईंधन के गुण हैं। अगला प्रश्न है अस्सी नंबर, काओलिन निम्न में किसका अयस्क है? काओलिन जो है वो एल्युमिनियम का अयस्क है। बॉक्साइट, कोरंडम, क्रायोलाइट, काओलिन आदि एल्युमिनियम का अयस्क है, जबकि नाइटर नाइटर कार्नेलाइट आदि पोटेशियम का अयस्क है। आधुनिक आवर्त सारणी में वर्ग एवं आवर्त की संख्या क्रमशः कितनी होती है? आंसर है ए अठारह एवं सात। आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त संख्या सात एवं वर्ग संख्या अठारह होती है। वही आधुनिक आवर्त सारणी मोसले, मोसले के नियम पर आधारित है। इसके अनुसार तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्या के आवर्त के फलन होते हैं। सोरेनसन द्वारा पी एच स्केल किस वर्ष दिया गया था? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ नौ में। सोरेनसन ने उन्नीस सौ नौ में पी एच स्केल दिया और किसी विलयन का पी एच मान अगर सात से कम है तो वह विलयन अम्लीय होगा, सात से कम है तो अम्लीय, सात से अधिक है तो वो क्षारीय होगा। कोशिका विभाजन मुख्यतः कितने प्रकार से होते हैं? तो तीन प्रकार से। सेल डिवीजन सर्वप्रथम अठारह सौ पचपन में बिरचाऊ बिरचाऊ यानी बार्चो ने देखा था। और कोशिका विभाजन तीन प्रकार से होता है, असूत्री, समसूत्री और अर्धसूत्री। गंजापन के लिए कौन सा कवक जिम्मेदार है? तो गंजापन के लिए टीनिया, कौन? टीनिया कैपिटिस जो है ये जिम्मेदार है। और जबकि त्वचा खाज में, त्वचा में भी जो स्किन वगैरह डिजीज होता है कवक के कारण, उसमें होता है एकेरस, एकेरस एस्केविज। अगला देखते हैं, चावल, गेहूं, गन्ना किस कुल के पौधे का उदाहरण है? तो चावल, गेहूं, गन्ना ये सभी आपका ग्रेमिनेसी कुल का है। किसका? ग्रेमिनेसी कुल का। गेहूं हो गया, मक्का, ज्वार, बाजरा, चावल ग्रेमिनेसी कुल का होगा, जबकि लहसुन, प्याज ये सभी लिलीसी कुल का उदाहरण है। बौने पौधे को लंबा करने में कौन सा हार्मोन सहायक है? जिब्रेलिन्स। जिब्रेलिन्स हार्मोन का खोज कुरोसावा ने उन्नीस सौ छब्बीस में किया था। कुरोसावा ने। यह हार्मोन बौने पौधे को लंबा करने और फूल बनाने में मदद करता है, जिब्रेलिन्स।
निम्नलिखित में कौन द्वितीय उपभोक्ता का उदाहरण नहीं है? तो बकरी। बकरी द्वितीय उपभोक्ता के अंतर्गत जो है बकरी नहीं होता है। जो प्राथमिक उपभोक्ता को अपने भोजन के रूप में प्रयोग करते हैं, जैसे लोमड़ी, भेड़िया, बक, ये सभी। और बकरी प्राथमिक उपभोक्ता का उदाहरण है, घास खाती है। राइबोसोम का नामकरण किसके द्वारा किया गया था? तो रिचर्ड बी रॉबर्ट। याद रखिएगा कि सबसे पहले रॉबिन्स एवं ब्राउन ने उन्नीस सौ तिरपन में पादप कोशिका और जी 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 ई पैलोड ने उन्नीस सौ तिरपन में जंतु कोशिका में राइबोसोम को देखा, लेकिन नामकरण इसका उन्नीस सौ अट्ठावन में रिचर्ड बी रॉबर्ट द्वारा किया गया। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री के रूप में जाना जाता है। अगला प्रश्न है नवासी, समसूत्री विभाजन के बारे में कौन सा कथन असत्य है? समसूत्री विभाजन तो दिया है यह विभाजन कायिक कोशिका में होता है। यह विभाजन बहुत ही कम समय में लगता है। सबसे छोटी अवस्था प्रोफेज है। सभी सही है, इनमें से कोई भी गलत नहीं है। निम्न में कौन सा एंजाइम अग्नाशय द्वारा स्रावित नहीं होता है? तो पेप्सिन अग्नाशय द्वारा स्रावित नहीं होता है। ट्रैप्सिन, एमाइलेज, लाइपेज ये अग्नाशय द्वारा स्रावित होता है और अमाशय से निकलने वाले जठर रस एंजाइम होते हैं पेप्सिन एवं रेनिन। यूरोपियन कमीशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूरोपियन कमीशन का मुख्यालय जो है वो ब्रुसेल्स में है। कहाँ पे? ब्रुसेल्स में। जबकि यूरोपियन पार्लियामेंट पूछे तो वो लग्जमबर्ग में है। रेड क्रॉस को अब तक कितनी बार शांति हेतु नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है? तीन बार। रेड क्रॉस को तीन बार शांति का नोबेल दिया गया, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ तिरसठ। और आठ मई को प्रतिवर्ष रेड क्रॉस दिवस मनाते हैं, विश्व रेड क्रॉस दिवस आठ मई को। मांडी झागोर नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो मांडी, झागोर, खोल, ढकनी ये सभी नृत्य आपका गोवा का है। कहाँ का? गोवा का। मांडी, झागोर, खोल, ढकनी। बीसी राय पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो बीसी राय पुरस्कार साहित्य चिकित्सा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में बीसी राय पुरस्कार दिया जाता है। जबकि बोरलोंग पुरस्कार कृषि के क्षेत्र में दिया जाता है, Borlaug. The company of women पुस्तक के लेखक कौन हैं? Khushwant Singh. The company of women पुस्तक के लेखक खुशवंत सिंह हैं। और ट्रेन टू पाकिस्तान के लेखक भी खुशवंत सिंह ही हैं, ट्रेन टू पाकिस्तान। अब आपका मैथ और रीजनिंग है, बना लेंगे। थर्ड नाइन्टी सिक्स का आंसर है डी। नाइन्टी सेवन नंबर प्रश्न का आंसर है बी। नाइन्टी एट नंबर प्रश्न का आंसर है नाइन्टी एट नंबर प्रश्न का आंसर है सी। नाइन्टी नाइन नंबर प्रश्न है और इसका आंसर इधर दिया हुआ है सी हो जाएगा, और सॉरी नाइन्टी नाइन नंबर का डी हो जाएगा, नाइन्टी नाइन नंबर का डी हो जाएगा। और अगला है लास्ट हंड्रेड नंबर प्रश्न और इसका आंसर हो जाएगा हंड्रेड का बी, उन्नीस। ठीक है, तो ये सेट यहाँ पे हम एंड करते हैं। उम्मीद करेंगे कि आप सभी को आज का सेट पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।